Hello friends, welcome trendlinestocks. और आज की इस NIFTY की वीडियो में जानने की कोशिश करते हैं कि कल जब 27 जनवरी को मार्केट्स ओपन होंगे तो आपको किस टाइप की फिगर, किस टाइप की पिक्चर देखने को मिल सकती है मार्केट्स के ऊपर। पहले तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि 5 दिन की स्ट्रेट गिरावट के बाद में कल लास्ट ट्रेडिंग सेशन पर 17,278 के आसपास की क्लोजिंग, जो तकरीबन पौने एक परसेंट ऊपर थी। 5 दिन में लगातार अगर आप देखेंगे 18,350 से मार्केट ने जो लो लेवल्स दिखाए थे वो थे 16,800 के। ये 5 दिन का क्रैक है, 6 दिन का क्रैक एक्चुअली था, लेकिन लास्ट डे ये लेवल्स लगाने के बाद में मार्केट फिर बहुत तेजी से रिकवर होते हुए दिखाई भी दिए थे। ये सिचुएशन थी। देखिए इसके तीन मेजर कारण हैं, वो हमेशा दिमाग में रखने चाहिए कि यूएस इन्फ्लेशन जो सबसे बड़ा वोलेटिलिटी का कारण बनता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि ये वोलेटिलिटी प्रोवाइड करा है यूएस मार्केट्स में और इसी के कॉरेस्पॉन्डिंग आपको इंडियन मार्केट्स में भी वोलेटिलिटी देखने को मिल रही है। दूसरा जो इंपॉर्टेंट कारण है वो है देखिए यूएस फेड का वो अनाउंसमेंट जो आज बेसिकली आने वाला है और वहां पर रेट ऑफ इंटरेस्ट में हाइक देखने को मिल जाएगा जो अभी 0% चल रहे हैं। और तीसरा जो बहुत मेजर इंपॉर्टेंट कारण है जिसकी वजह से डे बिफोर यस्टरडे एक बहुत हैवी वोलेटिलिटी का सामना यूएस मार्केट्स को भी करना पड़ा था, 1000 पॉइंट ऊपर, 1000 पॉइंट नीचे, 700 पॉइंट ऊपर की रिकवरी नैस्डैक जैसे इंडेक्स में एंड, uh, डाउ जोन्स जैसे इंडेक्स में देखने को मिली थी, वो है यूक्रेन टेंशंस, यानी कि यूक्रेन में, uh, यूक्रेन को लेके यूएस एंड रशिया जो बेसिकली आमने सामने आ गई हैं, वहां पर एक वॉर फ्रंट खुलने की बात कही जा रही है। तो ये तीन मेजर रीजंस है जिसकी वजह से मार्केट्स के अंदर इतनी बुरी हालत है कि इतनी जबरदस्त अनसर्टेनिटी की सिचुएशन है कि ये एग्जैक्टली मैच कर रही है 2020 लास्ट वीक ऑफ मार्च को, जब पता नहीं था लोगों को कि एक्चुअली में करना क्या है, बस मार्केट एक तरीके से सेल ऑफ के मूड में आ गया था और बहुत जबरदस्त बिकवाली वहां पर देखने को मिली थी। तो ये जो सिचुएशन देखिए यहां पर बनती हुई दिखाई दे रही है, जब तक इन तीनों के ऊपर क्लैरिटी नहीं आती तब तक आपको अपने इंडियन मार्केट्स के जो डोमेस्टिक क्यूज है उसका असर बहुत कम देखने को मिलेगा। चलिए अब मैं देखिए आपको एक एक करके पॉइंट दिखाता हूं एंड इस वक्त क्या कंडीशन है वो भी आपको मैं दिखाने की करता हूं कोशिश। ये सिचुएशन आपके सामने है, 5 दिन की लगातार गिरावट के बाद में प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन पर एक ग्रीन कैंडल की फॉर्मेशन। तो हम लोग ये तो नहीं कह सकते कि यहां पर 16,800 पर NIFTY कोई बॉटम आउट वाली सिचुएशन देखने को मिल रही है। NIFTY अभी और भी सिंक हो सकता है अगर आज ऐसा कोई, अ, इक्वेशन बनती हुई दिखाई दे यूएस फेड की तरफ से जो मार्केट्स को रास ना आए। लेकिन एक अच्छी बात क्या है कि देखिए बहुत अच्छे खासे डिप के बाद में जो तकरीबन 70 पॉइंट, 70 प्लस के लेवल से आरएसआई ने यहाँ पर एक वापस से ऊपर उठने की कोशिश करिए, 40 के लेवल पर आकर इस वक्त की क्लोजिंग है, तो यहाँ से थोड़ी सी भी स्ट्रेंथ मिली मार्केट्स को तो डेफिनेटली मार्केट्स पर यहाँ पर एक अच्छी खासी रेंज दिखा सकते हैं ऊपर की तरफ। तो ये इक्वेशन बहुत अच्छी आ रही है फिलहाल इंडियन मार्केट से। और फर्स्ट ऑफ फरवरी को ये चीज ध्यान में रखिएगा, फर्स्ट ऑफ फरवरी को budget है और अगर budget के अंदर एक भी अनाउंसमेंट ऐसा हुआ जो स्टॉक मार्केट के फेवर में आता हुआ दिखाई दिया तो फिर बहुत अच्छी तेजी से मार्केट ऊपर की तरफ जाता हुआ भी दिखाई दे सकता है। वो एक अलग बात है कि बहुत लॉन्ग टर्म के लिए नहीं, लेकिन इंट्राडे प्ले या फिर एक दो दिन की पोजिशनल ट्रेड आप डेफिनेटली इसके बेसिस पर कर सकते हैं। ये मोटा मोटी ओवरव्यू है। अगर हम बात करें BANK NIFTY की, जैसे कि मैंने प्रीवियस वीडियो में भी आपको बताया था, जो कोटक महिंद्रा बैंक की मैंने वीडियो बनाई थी अभी कल, उसमें मैंने आपको बताया था कि BANK NIFTY NIFTY से ज्यादा मजबूत कंडीशन में है और इसने उतनी ज्यादा इंटेंसिटी के साथ गिरावट इस बार नहीं दिखाई है जितनी इंटेंसिटी के साथ NIFTY ने दिखाई है। एंड अगर आप देखें कि यहां पर एक अच्छी खासी बुलिश एनगल्फिंग कैंडल जैसी पैटर्न की फॉर्मेशन लास्ट ट्रेडिंग सेशन पर हुई है। ऑलमोस्ट 1400 पॉइंट्स का मूव यहां पर इंट्राडे देखने को मिला है BANK NIFTY के अंदर। अगर मैं एचडीएफसी बैंक को निकाल दूं, ऑल ओवर एचडीएफसी बैंक को अगर मैं निकाल दूं, तो कोई एक बैंक ऐसा नहीं था जब बेसिकली जहां पर खरीदारी आपको होते हुए नहीं देखने को मिली। In fact private sector bank के साथ में पीएसयू सेक्टर के जो बैंक्स थे वो भी इतनी अच्छी तेजी में थे। आप चाहे किसी भी बैंक को लेके देखिए तो बहुत अच्छा मूव था और सबसे ज्यादा प्रोमिनेंट मूव था वहां पर एसबीआई के अंदर। हालांकि वोलेटिलिटी बहुत ज्यादा थी बट फिर भी काफी स्टेबिलिटी वहां पर देखने को मिल रही थी। लेकिन लास्ट में एचडीएफसी बैंक ने भी एक अच्छी खासी क्लोजिंग दी है और वहां पर भी खरीदारी होती हुई देखने को मिली। तो एचडीएफसी बैंक अगर आपको देखिए आज के मूव के बाद में, आज के यूएस के मूव के बाद में, ये एक तरीके से हमारे लिए आ, मैं कहता हूं एक बहुत अच्छा बोनस पॉइंट है कि हमारे मार्केट्स आज 26 जनवरी को बंद है और हमारे लिए अच्छी बात क्या है कि हम आज अच्छी तरीके से रीड कर सकते हैं कि यूएस मार्केट किस तरीके से रिएक्ट करेंगे आ, आज न्यूज के बाद में, क्योंकि पूरा दिन हमने देखा यूएस फ्यूचर्स बहुत अच्छी तरीके से दो से ढाई परसेंट तीन परसेंट तक की तेजी दिखा रहे थे आज। तो अब यूएस फ्यूचर्स आज रात की क्लोजिंग के बाद क्या शो करेंगे वो इंपॉर्टेंट होगा समझना कि हमारे मार्केट्स किस तरीके से उस यूएस फेड के अनाउंसमेंट को आ, लेती हुई दिखाई देती है, पॉजिटिव साइड में या नेगेटिव साइड में। तो ऑल ओवर अभी तो इंडेक्स जो है मजबूत वापस से होता हुआ दिखाई दे रहा है। अब देखिए मैं आपको अगर आगे लेके चलता हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है आज के लिए, और वो क्या है, F I As and D I As की पोजीशंस। लास्ट ट्रेडिंग सेशन पर यानी कि 25 जनवरी को हमारे मार्केट्स में एफ I As ने रिकॉर्ड तोड़ बिकवाली करी है, 7100 करोड़ के आसपास की सेलिंग करी है। सेलिंग फिगर्स आप देखिए। और मैं आपको बता देता हूं, अगर आप अप्रैल 2021 से देखेंगे, अप्रैल 2021 से देखेंगे, केवल एक महीना सितंबर मंथ को आप छोड़ दीजिए जिसमें बहुत छोटी सी खरीदारी इन्होंने करी थी, अभी तक कोई भी खरीदारी वाला महीना गया नहीं है। जनवरी 2022 आ गया है।
लगातार अप्रैल से लेके एंड जनवरी 2022 तक ये सेलिंग करते आ रहे हैं, लेकिन इन पूरे महीनों के दौरान मुझे कोई एक ऐसा महीना अभी तक नहीं दिखाई दिया जिसके अंदर एक दिन में इकहत्तर सौ सेवेंटी वन हंड्रेड करोड़ की सेलिंग करी हो। केवल जितना मुझे याद है मार्च 2020 वाले मंथ में एफ I I की जबरदस्त सेलिंग आई थी, वो थी तकरीबन if I am not wrong 65 या 66,000 करोड़ की, 66,000 करोड़ की सेलिंग थी, जिसमें एक दिन ऐसा था, इनफैक्ट दो दिन ऐसे थे जहां पर 6,000 प्लस करोड़ की सेलिंग वहां पर देखने को मिली थी। तो वहां पर केवल दो इंस्टेंस ऐसे थे जब 6,000 करोड़ से ज्यादा की सेलिंग थी, लेकिन इस बार वो रिकॉर्ड भी तोड़ दिया, 7,100 करोड़ की सेलिंग यहां पर देखने को मिली। इसीलिए शुरुआत में हमने इतने जबरदस्त डिप भी देखे NIFTY के अंदर, लेकिन लेटर ऑन डीआईआई की वजह से जो 4,500 करोड़ की बाइंग यहां पर करी है इन्होंने, ये मार्केट को संभालते हुए नजर आए हैं। तो मार्केट को खरीदते हुए नजर आए डीआईआई वापस से अपने रंग में 4,500 करोड़ से ज्यादा की खरीदारी और यहां पर इतनी जबरदस्त बिकवाली। उससे पहले अगर आप देखेंगे डीआईआई ने केवल 75 करोड़ की बाइंग करी थी। तो जो आलम है, जो सिचुएशन है, वो यही है कि नेट सेलिंग जब तक इंस्टीट्यूशंस की तरफ से है तब तक बहुत मुश्किल है NIFTY को एक कंसीडरेबल लेवल पर पहुंचकर सस्टेनेबल होना, क्योंकि रिटेल पार्टिसिपेशन आ तो रहा है मार्केट के अंदर, बट जैसे जैसे मार्केट एक इस तरीके से वोलेटिलिटी दिखा रहा है, वहां पर कहीं ना कहीं पैनिकिंग सिचुएशन के चलते एक लेवल पर पहुंचने के बाद में प्रॉफिट बुकिंग जरूर आ रही है। तो ये प्रॉफिट बुकिंग रुकनी चाहिए। अगर सस्टेनेबिलिटी हमें लानी है किसी लेवल पर तो NIFTY के अंदर प्रॉफिट बुकिंग रुकनी चाहिए। तो प्रॉफिट बुकिंग रुकेगी तभी जब यहां पर नेट इंस्टीट्यूशन जो फिगर आएगी वो बाइंग साइड में आएगी, यानी कि माइट भी budget के बाद में आपके पास में डीआईएस हैवीली बाइंग करते हुए दिखाई दें। ये चीज आपको दिमाग में रखनी चाहिए किस तरीके से डीआईएस एंड एफआईआईएस काम कर रहे हैं। अब देखिए, हमने ऑलमोस्ट फ्यूचर्स वाली वीडियो में अभी मैंने थोड़ी देर पहले डाला था एक छोटा वीडियो, वो उसमें आपने देख ही लिया था किस तरीके से US and Nasdaq futures previous day की क्लोजिंग दिखा रहे थे और आज फ्यूचर्स कैसे शो हो रहे थे। अब देखिए, फ्यूचर पॉजिटिव थे तकरीबन डेढ़ से दो परसेंट, तो डाउ जोन्स के अंदर भी एक परसेंट से ज्यादा की तेजी चल रही है प्रायर टू that announcement जो न्यूज कॉन्फ्रेंस होने वाली है। एस एंड पी 500 ढाई परसेंट से ज्यादा की तेजी पर था। फ्यूचर्स की बात करें यहां पर तकरीबन डेढ़ परसेंट से ज्यादा की तेजी इस वक्त चल रही है। नैस्डैक की बात करें तो वहां पर 2.20 परसेंट की तेजी थी और यहां पर भी दो परसेंट से ज्यादा की तेजी इस वक्त चल रही है। तो मेन इंपॉर्टेंट तो है नैस्डैक, जिसके अंदर ओवरसोल्ड वाली सिचुएशन आ गई है। और एक चीज मैं आपको बताता हूं, अगर बाई चांस एक भी न्यूज ऐसी आ गई यूएस फेड की तरफ से जो मार्केट के फेवर में हुई, मान लीजिए कि भले ही टेन इस टू नाइंटी का रेशियो है कि आप लोग सोच रहे हैं, हम लोग सोच रहे हैं कि 90 परसेंट तो ऐसी कोई न्यूज आने नहीं वाली, लेकिन अगर भूले बिसरे एक दस परसेंट वाले चांस क्लिक कर गया तो फिर मार्केट इतनी तेजी से शॉर्ट अप होगा यूएस में, जो जितने भी शॉर्ट उनके सिस्टम में है वो सारे शॉर्ट कवर करते हुए दिखाई देंगे एंड एक्सपोनेंशियली मार्केट्स वहां के ऊपर की तरफ जाते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो फिर हमारे मार्केट्स भी कॉरेस्पॉन्डिंगली बहुत बड़ी तेजी दिखाते हुए दिखाई दे जाएंगे। तो अपने लिए देखिए जो काम है वो यही है कि आज रात को चेक करना कि यूएस मार्केट किस पोजीशन के साथ में क्लोजिंग दे रहे हैं, एक पॉजिटिव क्लोजिंग या फिर एक नेगेटिव क्लोजिंग या फिर एक फ्लैट क्लोजिंग।
ये चेक करना हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी रहेगा। अगर बात करें देखिए यूरोपियन मार्केट्स की, क्योंकि आज केवल इंडियन मार्केट्स ही क्लोज है, बाकी सारे मार्केट्स ओपन है। तो अगर सिर्फ यूएस मार्केट ही नहीं बल्कि इस यूएस फेड की मीटिंग से ठीक पहले जितने भी आप यूरोपियन मार्केट्स देखेंगे, जर्मनी, यूके, फ्रांस, इटली, सारे मार्केट्स के अंदर एक बहुत बड़ी तेजी का मूड बनते हुए दिखाई दे रहा है। और ये तेजी कोई आधा एक परसेंट की नहीं है, ये ढाई परसेंट से लेके और तकरीबन चार परसेंट तक की तेजी आपको दिखाई दे जाएगी। ये देखिए यहाँ पर कितनी बड़ी तेजी आपको देखने को मिल रही है और ये अपने आप में एक बहुत स्ट्रांग बेस बना रही है कि शायद कहीं ना कहीं एंटिसिपेशन है कि आने वाली जो बात है यूएस फेड की तरफ से वो इतनी निगेटिव ना साबित होते हुए दिखाई दे और जो भी क्रैक होना था शायद वो उसके पहले ही ओके निकल जाए। अगर आप बात करें एशियन मार्केट्स की तो जापान से शुरुआत करते हैं। निकई के अंदर आधे परसेंट के आसपास की गिरावट है, इसके अलावा कोई बहुत बड़ी गिरावट आपके सामने नहीं है। एंड अगर आप चाइना की बात करें तो वहां पर भी ऑलमोस्ट एक परसेंट की तेजी है। हांगकांग की बात करें तो एक बिल्कुल फ्लैट सी क्लोजिंग आपको दिखाई देगी ग्रीन साइन के साथ में। तो ऑलमोस्ट बाकी सारे ग्लोबल मार्केट्स पॉजिटिव हैं। तो आप जब शुरुआत कर रहे हैं तो एक पॉजिटिव सेंटीमेंट के साथ में कर रहे हैं। केवल एशिया की मार्केट्स कल सुबह जब ओपन होंगे उसको चेक करना रहेगा यूएस मार्केट्स के साथ में। तो ये सिचुएशन बहुत पॉजिटिविटी दिखा रही है अभी तक, तो बाकी देखते हैं लेटर ऑन क्या होता है। अब ऑप्शन चेन पर चलते हैं। देखिए ऑप्शन चेन पर क्या सिचुएशन है। कल है हमारे पास में मंथली एक्सपायरी एंड अगर हम देखें 17,278 के ऊपर है हमारा NIFTY स्पॉट। तो 17,300 अगर हम स्ट्राइक प्राइस पकड़ते हैं जो एक्चुअली में एक एटीएम स्ट्राइक प्राइस है, तो उसके हिसाब से हमारे पास में क्या कुछ पोजीशंस है ये हमें थोड़ा सा यहाँ पर चेक करना होगा। 17,300 से अगर ऊपर की तरफ मार्केट निकलता है तो 17,400 पर एक हैवी रेजिस्टेंस यहाँ पर बैठा हुआ है। बट जो इंपॉर्टेंट बात है नोटिस करने वाली वो आप देखेंगे कि कल आपके पास में एक्सपायरी है और केवल 65,000 कॉन्ट्रैक्ट्स ही यहाँ पर आउटस्टैंडिंग दिखाई दे रहे हैं, जिसमें से भी अगर मैं बताऊं 64,000 कॉन्ट्रैक्ट्स कब हैं, जब बेसिकली 19,000 कॉन्ट्रैक्ट्स माइनस हो गए हैं। अदरवाइज ये कॉन्ट्रैक्ट्स की संख्या यहाँ पर ज्यादा थी, यानी कि जो सेकंड हाफ में या फिर लेटर ऑन आप कह दीजिए जिस तरीके से रैली NIFTY के अंदर देखने को मिली, उस NIFTY की रैली ने यहां पर शॉर्ट कवरिंग करवाई है 17,400 के लेवल पर, जो एक बहुत अच्छी बात है कि ये रेजिस्टेंस वीक पड़ा है। 65,000 कॉन्ट्रैक्ट्स के होने के बावजूद भी ये रेजिस्टेंस वीक है। अगर आज पॉजिटिव क्लोजिंग होती है तो जाहिर सी बात है 17,400 तो आपको शुरुआती कुछ घंटे में ही क्रैक होता हुआ दिखाई देगा। एंड उस कंडीशन में जो excessive amount of resistance created है वो 17,500 पर, जो एक लाख चालीस हजार से ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स का है। इनफैक्ट ये भी तब है जब यहां से छब्बीस सत्ताईस हजार कॉन्ट्रैक्ट्स माइनस हो गए हैं। अदरवाइज 17,500 पर जो आलम था वो था तकरीबन एक लाख आप कह सकते हैं पैंसठ हजार से ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स का। तो ये जो रेजिस्टेंसेस हैं यहाँ पर शॉर्ट कवरिंग की वजह से वीक पड़ने लगे हैं, बट फिर भी कंसीडरेबल अमाउंट ऑफ यहाँ पर एक आउटस्टैंडिंग ओआई है, इसलिए मैं समझता हूं कि अपर रेंज 17,500 आपको कल की तारीख में आती हुई देखने को मिल सकती है। सेकंड बात करें अगर पुट साइड के अंदर कहां सपोर्ट है, इनकेस अगर यूएस फेड की तरफ से कोई ऐसी न्यूज आती है जिसकी वजह से मार्केट ऊपर जाते जाते नीचे जाने लगे यूएस के, तो हमारे मार्केट में ऑलरेडी बहुत ज्यादा क्रैक हो चुका है। तो मैं नहीं समझता कि देखिए उसी कारण की वजह से वापस से आपको इंडियन मार्केट्स में बहुत ज्यादा गिरावट देखने को मिले। तो मैं कल के लिए बहुत ज्यादा डाउनसाइड नहीं देख रहा हूं, मतलब मैं सोच रहा हूं कि डाउनसाइड तो है लेकिन बहुत लिमिटेड वे में आपको देखने को मिल सकती है। तो अगर 17,278 पर अभी है, 17,250 के नीचे निकला तो 17,200 पर भी कोई कम सपोर्ट नहीं है। यहाँ पर 60,000 कॉन्ट्रैक्ट्स यहाँ पर आपको लेके बैठा है 17,200 का जो स्ट्राइक प्राइस है। बट ठीक है, हम लोग ये मान लेते हैं ये बहुत ज्यादा नजदीक है, इसके बाद में कहां आपके पास में एरिया है, तो मैं समझता हूं 17,100 पर 53,000 कॉन्ट्रैक्ट्स का ओआई यहां पर बैठा हुआ है, तो 17,100 से नीचे शायद कल NIFTY ना निकलता हुआ दिखाई दे। और उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट कारण भी है, अगर आपने कल के ट्रेडिंग सेशन को बहुत क्लोजली ऑब्जर्व किया हो तो 17,100 के लेवल बहुत अच्छी तरीके से होल्ड हो रहे थे। 17,100 के वो लेवल थे जिसको NIFTY बार बार क्रैक नहीं कर पा रहा था, बावजूद इसके कि 7,000 करोड़ की सेलिंग एफआईआईज ने करी थी, ठीक है, उसके बावजूद भी 17,100 के लेवल नहीं निकाल पा रहा। तो इसलिए मैं समझता हूं कि लोएस्ट रेंज जो है वो हमें देनी चाहिए 17,100 को, जो अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट और की लेवल्स होंगे कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए। तो ये 400 पॉइंट्स की रन कल आपको देखने को मिल सकता है फिलहाल आज के अभी के हिसाब से। जब यूएस फेड की कोई न्यूज कॉन्फ्रेंस आ जाएगी तब शायद ये रेंज कम होती हुई दिखाई दे, क्योंकि तब क्लैरिटी आपके सामने होगी, अभी क्लैरिटी हमारे पास नहीं है। तो ऑलमोस्ट ये रेंज के अंदर NIFTY काम कर सकता है। कल के लिए जो इंपॉर्टेंट चीज रहेगी वो ये रहेगी कि देखिए कल के सेकंड हाफ के अंदर अगर आपको कोई रुख देखने को मिले NIFTY का ऊपर की तरफ तो आप डेफिनेटली बाइंग करके जा सकते हैं, क्योंकि रैली अगर फर्स्ट ऑफ फैब की budget के बाद आती है तब आपको उसका फायदा मिलता हुआ दिखाई दे सकता है। तो ये ऑल ओवर व्यू है मेरा NIFTY एंड BANK NIFTY के ऊपर। और देखिए मेरे से अभी कमेंट बॉक्स में कुछ कमेंट पूछी है एचडीएफसी बैंक को लेके, रिलायंस को लेके, तो मैं कोशिश करूंगा कि इसके ऊपर शॉर्ट्स बना पाऊं आज रात को, और उस शॉर्ट्स के जरिए आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि मेरा एक्चुअली में क्या व्यू है रिलायंस एंड एचडीएफसी बैंक के स्टॉक को लेके। चलिए तो देखिए इस वीडियो करते हैं यहीं पर ही एंड। I hope ये सारे पॉइंट्स आपको समझ में आ गए होंगे, वीडियो भी आपको अच्छी लगी होगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर भी जरूर कीजिएगा, और अभी तक चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब करें, बराबर में दिया बेल आइकन जरूर दबा दें जिससे आप कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना कर पाए। मिलूंगा अगले वीडियो में, till then thank you, bye bye.